आप देख रहे हैं प्रकास वर्दित प्रभाव का ये थोड़ा आंकिक प्रस्न है इस प्रस्न में आपको कई चीज़ें नहीं मिलेंगी तो इसमें प्रस्न हमने लिखा है कि प्रकास वर्दित प्रभाव में आपके प्रकास किया वर्दित उस सरजित इलेक्टान के दिखताउं का दुर्जा के बिच ग्राप खीचे तो इसमें दो चार चीज का बहुत ध्यान देना पड़ता है पहली बात कि एक दहली आवरिति तहली आवरिति का ग्राप तहली आवरिति से होकर देना पड़ता है आपको ऐसे हैं अब इसमें इसकी धाल को क्या बेक्त करता है यह आपको सो करना है देखे लिगा है न आउर सर्जित इलेक्ट्रॉन की अधिक्तम गतिज उर्जा के बीच ग्राप के चला है तो गतिज उरजा जो आपकी होगी वो इस साइड की होगी ek के रूप में और ये हो जाएगी प्रकास की आवरिती म्यू के रूप में ठीक है? ये ध्थाल क्या ब्यक्त गरता है ? ध्थाल जो होता है ध्थालाओ जिसको कहते है ध्थालाण वो a को ब्यक्त करता है और 10 टीटा बराबर होता है आपका है यह बैक्त करता है यहाँ पर E electron का आवेस है और फ्लांक निया तांक है यह आपको सम्झ में आगके है यह क्या है देहली आपरिति यह आपको देना पड़ेगा यह देहली आपरिति यह प्रकास की आवरिती और कानेटिक एनलजी के बीच में ग्राफ है यह समझने आगे आप लोगों तो इस तरह से यह उसरीत इलेक्टान के गतिज उर्जा और आवरिती के बीच खीजा हुआ ग्राफ है दूसरा है इस प्रयोग उस प्रयोग का नाम बताईए या लिखिए जिसमें इलेक् जर्मर प्रयोग इस प्रयोग द्वारा आपको इलेक्टान की तरंग प्रकिर्थी का बोध हुआ था या किया गया था दूसरा एक सवाल और है आपका इसको भी थोड़ा सा ठीक से समझेंगे तो आपको रच्छा रहेगा किसी धात्तु आप्तित प्रकास की आवरिती मिव पर निरोधी भी भी वन है और आवरिती मिव टू पर निरोधी भी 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 टू है तो फ्लांक नेतांक की गड़ना कीजिए यह आपका सूत्र है जो हमारा प्रकास वैदुत प्रभाव का जो सूत्र है अंस्टीन सूत्र जिसको कहते हैं वो आता है हम माइनस डबलू पहले क कर सकते हैं माइनस डबलू और दूसरे सर्थ से अगर हम लेंगे दूसरे सर्थ से तो हम इभी टू कहेंगे एच म्यू क्या कहेंगे टू कहेंगे माइनस डबलू यह आपको दोनों समझ में आ गया होगा ठीक है अब हमें यह का फर्मूला निकालना है आपको यह के रूप म ठीक है, तो H के रूट में क्या करते हैं, कि ये कटना चाहिए, W को कटना चाहिए, एक कह लिजी, ये दूसरा कह लिजी, तो एक में से दो को घटा दीजी, घटाएंगे तो क्या आएगा, देखिए, E, V1-V2 आएगा, और ये आजाएगा, आपका, H, V, Mu1-W घटा रहे हैं, तो ये माइनस हो जाएगा, और ये प्लस हो जाएगा, तो ये W कैंसल हो जाएगा, तो आपको आजाएगा, H, Mu1-Mu2, और यहाँ, E, V1-V2, तो H बराबर, बड़े अराम से, ये नीचे उतार सकते हैं, तो ये हो जाएगा, V1-V2, बटे में, Mu1-Mu2, सुम्झे में आगे, ये आपका रूप है, इसका, नियतां का माण, ठीक है, अगला देखते हैं, देखे, इस सवाल में, आपको लिखा है, एक धातू प्रिष्ट पर आप्तित प्रकास का तरंगदेड, लेम्डा 1 से लेम्डा 2 परिवर्टित किया जाता है, और उसरजित इलेक्ट्रान की गतिज उर्जा, दोगुनी हो जाती है, ठीक है, इलेक्ट्रान का देखली तरंगदेड सुत्र स्थाफित करना है, तो सबसे पहले ये जानिए, कि गतिज उर्जा का जो सूत्र है आपका, अंश्टीन समिक्रण में प्रकास के, वो है Hμ1-Hμ0, यानि W, तो अब आप कह सकते हैं, कि ये उर्जा आपकी EK है, तो यहाँ पे HCY, यहाँ पे आप करेंगे लेम्डा 1 पहले सर्थ से, पहला अगर रहेगा, तो यह रहेगा, दूसरे में आप कहेंगे C by लेम्डा 0, यहाँ जो मिल जीरो आपको दिख रहा है, यह देहली आवरिती है, और इसी की संगत लेम्डा 0 क्या है, देहली तरंग दैध है, है न, यह है, और यह वाली आपकी, आपके प्रकास की तरंग दैध है, जब हम लेम्डा 2 करते हैं, तो यह गती जूर्जा दुग नहीं हो जाती है, मतलब कि 2E के हो जाएगी, जब हम C by लेम्डा 1 की जगा पे 2 करेंगे, तो C by लेम्डा 0, एक समिकरण आपका यह है, एक समिकरण आपका यह है, दो समिकरण हो गए, अब आपको करना क्या है, कि क से इन दोनों को बराबर कर दीजिए, क्योंकि आपको किस की चाहिए, आपको यह चाहिए, इसका सुत्र चाहिए, तो आप क्या करेंगे, कि इन दोनों को बराबर करना चाहें, तो कर लीजिए, ठीक है, तो अब देखे क्या मिलेगा, कि अगर EK का मान यहीं डाल देंगे, य एक का केवल मान यहां पर क्या करिए पुश कर दीजिए तो यहां देखे हम एक से एक का मान इसमें डालते हैं तो यह हो जाएगा hc lambda 1 minus hc by lambda 0 बराबर होगा hc by lambda 2 minus hc by lambda 0 ठीक है अब इसमें से sc को common ले लेजे sc common आ जाएगा तो 1 by lambda 1 minus 1 by lambda 0 और इसमें से common अगर ले लेंगे तो lambda 2 minus lambda 0 1 by ठीक है न अब इसको थोड़ा हाल करेंगे तो यह कट जाएगा इसको अगर गुड़ा कर दें तो 2 1 by lambda 1 minus 2 1 by lambda 0 और यहां हो जाएगा lambda 2 minus 1 by lambda 0 ठीक है इसको इस साइड अगर हम कर देते हैं देखिएगा ठीक से तो 2 lambda 1 यह हो इसको इस साइड कर देंगे तो minus lambda 2 हो जाएगा जब इसको इस साइड कर देंगे तो आपका 2 lambda 0 minus lambda 0 यह प्लस में हो जाएगा यह इस साइड जाएगा तो प्लस हो जाएगा अब देखिए इसमें क्या मिला इसको घटा देंगे तो आएगा 1 by lambda 0 क्लियर और यह जब हम करेंगे तो इसमें देखिए आपको क्या मिल जाएगा यह आपका टू लेमडा वान लेमडा टू है ना देख लिए कलग तो नहीं हो रहा है यह ठीक है यह वाला इस सैडल यह टू नहीं रहेगा आपका यह ठीक है यह देखिए यह ठीक है आपका अब इसमें हम क्या करते हैं केवल पच्छांतर कर दिजए तो लेमडा टू मैनस लेमडा वन बाई में लेमडा वन लेमडा टू बराबर लेमडा जीरो इसमें से कोई और नहीं करना है तो अब आप सीधा-सीधा सूतर पे चले लेम्डा 1 लेम्डा 2 बाई 2 लेम्डा 2 माइनस लेम्डा 1 यह आपका प्रूफ होगा ठीक हो गया आपका अब एक चीज़ और देख लिजिए एक तरंग दैथ एक पदार्थ का फोटो देहली तरंग दैथ इतना है इसके सता पर चारहजार इंग्स्ट्रॉम का प्रकास डाला जाता है उससरजित फोटान की गतिज उर्जा निरूधी विभो गयात को रोग गतिज उर्जा निकालनी है और निरूधी विभो निकालना है एक चीज हम आपको आज बता देते हैं जैसे अगर हम उर्जा निकालना चाहते हैं उर्जा, तो हैसे भाई, हम लेमडा लिखते हैं, कभी कभी हम ये भी लिखते हैं, कि one, two, three, seven, five buy लेमडा लिखना है आपको, तो आप यहाँ लेमडा लिखे, लेकिन एंगस्ट्रोम में हैं लिखे, क्योंकि यह मान एंगस्ट्रोम में होता ही है, То इस तरह thorough का सुत्र भी हम कर सकते हैं कि आप इसकी उर्जा इलेक्टान बॉल्ट में प्राप्त करें ठीक है अब जैसे देखिए माली जी प्रकास जो डाला जा रहा है दरसल आपका जो गतिज उर्जा निकालनी है तो उसमें आपका सूत्र ये है SC-W है ना ये आपको निकालना है आपको जो हम ये उर्जा निकालना चाहते हैं करनेटिक एनेर्जी का तो हम यहां लिख सकते हैं 1,2,3,7,5 बटे कितना लेंड़ा एंगस्ट्रॉम के लिए यहां भी हम लिख सकते हैं 1,2,3,7,5 एंगस्ट्रॉम में और इसको हम लेंड़ा जीरो भी लिख सकते हैं हम यह बता रहे थे कि यह इस पूरे कामान और एंगस्ट्रॉम काउंट करके हमारा यह इलेक्टान बोल्टे में आता है तो हम ऐसा कर सकते हैं तो 1,2,3,7,5 बाई आप कर सकते हैं पहला देली तरंगदेद नहीं है यह चार हजार तो आप चार हजार इंगस्ट्रॉम करेंगे यहां इंगस्ट्रॉम करेंगे कैंसिल होगा यहां 1,2,3,7,5 करेंगे यहां पे आप 6,000 करेंगे एंगस्ट्रॉम यहां भी है एंगस्ट्रॉम यहां भी है तो यह कैंसिल हो जाएगा तो अब देखिए अब सीधा सीधा एक सिंपल वेव में जाएगे तो 12,3,7,5 बटे कितना लिख सकते हैं चार दसमलो लगा दिया हम तो अब देखते हैं तो एके बराबर हो जाएगा हम भाग देंगे तो चारतियां 12 ठीक है चारतियां क्या हो गया 12 फिर 0 बड़ेगा 4 नमा 36 माइनस यहां करेंगे तो आपका आजाएगा 6 दूना 12 ठीक है 0.06 है ना 6 दूना 12 कार देंगे तो उसके बाद चाजाएके 36 यह इलेक्टाण बॉल्ट हुगा तो एके बराबर हो गया हमारा घटा लेंगे तो 1.03 इलेक्टाण बॉल्ट इएक एंसर आपका आ आगया अधिक्तम गति जोड़ जागा अब इसी में हमको निकालना क्या है निरोधी भी हो तो एके बराबर E के बराबर होता है E V 0 और E के का मान हमने निकाला है 0.3 electron volt और ये हो जाएगा E V तो अग V 0 अब हमारा E से ही cancel हो जाएगा तो V 0 बराबर हो जाएगा 1.03 volt ये आपको समझ में हाया होगा धन्यवाद आपको ये पसंद आएगा अब वीडियो देखें तो लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब कर ले